एक question दिया, मैं तुझे एक question दिया, मैं कहा रहा हूँ, al giving के al 3 positive, copper 2 positive giving के copper solid, मतलिक solid मैंने वैसे लिख दिया, फेज अगला ठीक है, और मैंने तुझे data दिया, simple e naught, मैंने यहां पर कोई mention नहीं किया, मैंने simple तुझे बोला कि al, e naught of al 3 positive से al जो है, वो कितना है, वो minus के 1.66 volt है, और e naught of copper 2 positive to copper जो है, वो कितना है, वो plus के 0.34 volt है, ठीक है न, और मुझे यहां पर जो हमें, बहुत interesting point डालने वाला हूँ, और मुझे तू calculate करके दे दे, क्या, calculate करके दे, e naught cell की value, ठीक है, एक वार खुछ से try करें, फिर मुझे बताए, अब देख, इतना time नहीं, मैं चलता हूँ, देख भई, मैंने तुझे simple trick बताई थी, सबसे बहु ले, anode or cathode, एक data में deal कर, दोनों को एक data में, तो तू यहां पर देखेगा, कि यह जो three positive से zero जा रहा है, और यह two positive से zero जा रहा है, इसका मतलब यह दोनों जो data है, वो कौन है, e naught reduction potential के data है, इसका मतलब जिसकी value जादा, इसका मतलब इसकी value जादा है, इसका मतलब यह कौन है, यह cathode है, यह कौन है, और यह कौन होगा, obviously anode होगा, यह कौन होगा, इसका मतलब अगर मुझे e naught of the cell calculate करना है, तो मैं अब देख, यहां से मैं calculate कर दूँगा, क्या कर दूँगा, simple जी बात है, e naught of उसका क्या हो जाएगा, 1.66 volt हो जाएगा, और उसका कितना हो जाएगा, 0.34 और यह कितना जाएगा, 6, 4, 10, 1, 6, 3, 9, यह 2 क्या सपास आजाएगा, 2 क्या सपास आजाएगा, 2 volt आजाएगा, यह तो calculate करना सिका दिया मैंने सब कुछ, लेकिन मैं point क्या सिकाना चाह रहा था, मैं point यह सिकाना चाह रहा था भईया, कि देख, अगर तू इसकी anode की reaction लिख करना है तुझे अब, simple तू लिखेगा, copper two positive, दो electron खाएगा, copper solid में चला जाएगा, यह equus में चला जाएगा, यह solid था, यह equus था, और अब तू अगर इसकी overall लिखने चले, और अब मैं तुझे क्या दिया, data भी दिया है, data कितना था, इसका data कितना था, 1.66 volt था और इसका data क क्योंकि यह किस की value है भाईया, यह E naught की value है, और E naught जो है ना, वो अपने आप में एक intensive property थी, तो E naught में कुछ भी, क्योंकि एक non additive property है तो इस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा, simple तुझे क्या करना है, यहाँ पर कितने electron है, यह 3 electron है, reaction balance करनी है, तो इसमें 2 की गुना कर दे, औ और जब तुझे को solve कर लेगा, तो symbol यहाँ पर कौन मन जाएगा, यह 6 electron से 6 electron कट जाएगे, यह 2 Al हो जाएगा, यह भी 2 Al 3 positive हो जाएगा, यह 3 copper 2 positive और यह भी 3 copper solid, simple जिवाद है, यहाँ पर क्या होगा, 2 Al solid plus कितने 3 copper positive giving के, 2 Al 3 positive plus के 3 copper solid, यह overall cell reaction बारवार इसलिए बता रहा हूँ, कि जब मैं नरस्ट इंट्रोडूस करूंगा न, जब मैं नरस्ट इंट्रोडूस करूंगा, तो वहाँ पर overall cell reaction से ही तो apply करना सीखेगा, तो यह e-cell तो data ही किस पर concentration based data है, तो अगर तो overall cell reaction निकालना ही नहीं जानेगा, तो कैसे न नस्तक मुचिगा